हेलो एवरिवान, वेलकम टू माई चैनल, हिंदी टैडो डैक्ट पल्टू, मैं हूँ पल्लवी, कैसे हैं आप सभी लोग, I hope आप सभी अच्छे होंगे So guys, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग और आज हम ये दिखने जा रही है, कि आप जिस परसन के साथ डील कर रही है, ये जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, उनका अभी इस वक्त में आपको लेकर या आपके साथ इनका जो भी रिष्टा है उसको लेकर क्या सोचना है तो इस परसन की अभी इस वक्त की एनरजी जानने की कोशिश करी जा रही है, साथ में अगर यहाँ पर हो सकेगा तो यहाँ पर एक्शन भी देखे जाएंगे इस परसन के, कि रिसेंटली इस परसन की साइट से आपकी तरफ कोई आक्शन साता है या नहीं, कोई पॉसिबिल आपके रीडिंग देख रहे हैं और जानना चाह रहे हैं कि इनकी एनरजी इस क्या है, इनकी सोच क्या है आपको लेकर, आपके साथ को लेकर, ठीके, तो चलिए देख लेते हैं, guide कीजिए universe please divine, please archangers, please holy angels, please spirit guide, मुझे guide कीजिए बताएं, current energies के बारे में बताएं, viewers कि अभी इ lead, feeling alone, peach, solar plexus chakra, and overall energy है, embrace, guide कीजिए universe please divine, please archangers, please holy angels, please spirit guide, मुझे guide कीजिए बताएं, helpless and hopeless के मामले में अभी इस वक्त में viewers के परसन की क्या energies क्या सोच है, guide कीजिए बताएं, completations, the outsider, feeling alone को clarify कीजिए बताएं, इस मामले में current energies, viewers के परसन की अभी इस वक्त की क्या है, guide कीजिए बताएं, change, breakthrough, cleansing to the past, and overall energy है, guilt, ठीक है, तो देखें सबसे पहले मैं energies discuss कर रही हूँ, जैसे यहाँ पर जो majority level पर energies मुझे दिखाई दी है, वो है आपकी, टॉरस, वर्गो एं, कैप्रिकॉर्न, व्रिशब कनिया इन मकर राशी, जैमनाई इन रिबरा और अक्वेरियस, मिथुन तुला इन कुम्ब राशी, तो यह तो मुझे majority level पर energies दिखाई दी है, मैं जब वापस से यहाँ पर clarifications के लिए कार्ट निकालूंगी, तो फिर से discuss करूंगी कि और यहाँ पर कौन कौन सी energies है, मुझे possibility यह भी दिखाई दे रही है कि जिस person के लिए आप ये reading देख रहे हैं, बिसिकली आप लोगों के बीच में अब geographically दूरिया है, चाहें आप लोग country wise, city wise, town wise, village wise की ओना हो दूरियों पर, लेकिन यहाँ पर दूरिया definitely दिखाई दे रहे हैं, यानि कि बाहरी तौर पर, physically आप लोगों के बीच में काफी ज़्यादा दूरिया है, यह तीन बहुत जादे important दिख रहे हैं, यानि कि मई और अगस्त मन्त जो आपसे इसी परसन के माध्यम से directly या indirectly वे में जुड़ा हुआ है, इनका birth month, आपका birth month, इन months में आप मिले थे, इन months में आप बिच्टे थे, तो ऐसे करके आपको यह number या यह month लेका चले होंगे, में हैं कि सोच में हैं, देखे मुझे यह आपर यह चीज़े काफे जादा clearly दिख रहे हैं कि इस वक्त मेना इस person को जैसे कि आप क्या हो, आपकी इनकी life में क्या जगा है, या क्या जगा थी, या आप इनके लिए कितने जादा important हो, उन सभी चीजों की इस person को अच्छी खास पहचान हो रही है, अच्छी खासी समझ इस person को उन चीजों की आ रही है, और जितना ज़्यादा यह person इस चीज को समझ रहे हैं कि आपकी क्या importance थी इनकी life में, आप इनकी दुनिया हो, आप इनका world हो, जितना ज़्यादा इस चीज को इस person समझ रहे हैं, उतना ज़्यादा जैसे कि ये परसन अपने बाल पकड़ कर खीच रहे हैं, तो ऐसी एनरजी मुझे देख रही है, इन्हें ऐसा लग रहा है इस वर्त में, इस पैशली कि जैसे इन्होंने आपको अपने आप से खुद से दूर करके अपने हिस्से अकेला पन इन्होंने ले लिया, अपने किस्म ये किसी तरह की help ले सकते हैं, और ना ये वहाँ पर खड़े होकर किसी तरह की उमीद रख सकते हैं, कि अब आप दोनों इस connection में वापस से complete हो पाऊगे, वापस से इस connection में आप दोनों जूर पाऊगे, तो ये परसन current में एक ऐसी energy या एक ऐसी सोच में हैं, कि इन्होंने आ बंद कर दिया, वो भी नहीं छोड़ा इन्होंने, और इन्होंने अपने आपको सिर्फ सिर्फ अकेला लाकर खड़ा कर दिया, चाहे फिर ये जो अकेलापन है इनकी जिंदगी में, वो financially level पे ही क्यों ना हो, physically level पे ही क्यों ना हो, लेकिन ultimately जो इनकी किसमत में बदलाव आय है, disappointment की तरफ, losses की तरफ, guilt की तरफ, वो करने वाले, लाने वाले, create करने वाले, वो सभी यही है, तो वो चीजे इस परसन के मन में हसे जादा चल रही है, इन्हें ऐसा लग रहा है कि ये एक ऐसी जगह पे इस वक्त में हैं, जहां से ये निकल नहीं सकते, वहां पे ये पू की वज़ा है, यहां पे कोई leader, कोई ऐसा authoritative person, जो इस परसन को ये समझा रहा है, कि देखो, अब तुम जहां पे हो, तुम वहां से निकल नहीं सकते हो, निकलने के बारे में तुम्हें सोचना भी नहीं है, यहां से अपना even focus भी बदलने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है अपना focus भी तुम्हें shift नहीं करना है, तो यहां पर एक ऐसी energy है, जैसे कि आपके परसन इस वक्त भी बाहर निकलना चाह रहे हैं, इस सभी situation से, इन हालातों से, even इस leader के control से भी यह परसन बाहर निकलना तो चाह रहे हैं, लेकिन यह निकलने के मामले में अपने आपको बिल बिल्कुल helpless समझ रहे हैं, कि यह नहीं निकल पाएंगे यहां से, ठीके इस वक्त में इस परसन के दिल में यह चीजे चल रही हैं, कि जैसे कि इन सभी चीजों ने इनने बहुत कुछ सिखा दिया है, कि किसी के साथ तुम न्याएं नहीं करोगे तो तुमारी जिंदगी में भी न्याय नहीं होगा ठीक है ऐसी चीजे इस वक्त में इस परसंद के दिल में हच से जादा चल रही है एजन इन्हें यह लग रहा है कि मैं जो आज की डेट में या अभी इस वक्त में अपने आपको स्टफ फील कर रहा हूं या कर रही हूं उसकी पीछे की सिंपल सी ये वज़ा है क्योंकि मैंने दूसरे की जिंदगी में यहाँ पर न्याय नहीं कर रहा है यहाँ पर ये भी चीजे दिख रही है कि ये परसंद जो अपने आपको एकदम स्टफ फील कर रहा है उसके पीछे की वज़ा है ट्रेडिशन, कास्ट, परंपरा जो ये रिट्यूल सीखते आया है जो इन्हें सिखाया गया है जो भी इनके रीती रिवाज है जिसे इन्होंने बचपन से सीखा है जिसके लिए इन्होंने हमेशा इमानदारे निभाई है और उसी के चलते इस परसन ने आपकी वैल्यू समझने के बावजूद भी आप इनकी लाइफ में क्या हो उन सब चीजों को मानने, सुईकार करने के बावजूद भी आपके साथ इन्होंने न्याय नहीं करा है उस चीज का गिल्ट इस परसन के मन में हट से जादा चल रहे है यहाँ पर एक ऐसी एनरजी है कि यह परसन इस वर्ट में गिल्ट के इतने जादा नीचे दबे हुए हैं कि यह जो अभी तक अपने विल पावर को स्ट्रॉंग भी करते आ रहे थे ना कि ठीक है जो सिखाया ह उसे फॉलो करना है उसे ही अपने लाइफ में बनाई रखना है वो विल पावर भी इस परसन की कही ना कही डगमगाने लगे हो वो विल पावर भी जैसे की इस परसन को ना परिशान कर रहे हो इस तरह से कि भई तुम जहां पे निकले हो ना वहां पे तुमने अकेला पनी जो अपनी तरफ अपने हिस्से लिया है, तुमने अपनी जंदगी में से बहुत कुछ खतम कर दिया है, चीके, और सबसे ज़्यादा चीज खतम करी है, पॉजिटिविटी को, सपोर्ट को और एक बहुतर परसन को, तो उन चीजों किया इस परसन को हद से जादा इस वक्त में रियलाइज हो रहा है, हद से जादा वो चीज इस परसन के दिमाग में इस वक्त में चल रही है, यानि कि पास्ट में करी हुई गल्तिया, जो आज की डेट में गिल्टी के तौर पर इस परसन के दिमाग में चल रही है, वो मुझे आपर बहुत क्लियरली दिख रहा है, ची ठीकिए गाइड कीजिए you को केनी सिंधिये मैं क्या चल रहा है Attióriaजिए लव्र यार धी उडियन आपका साथ आपके साथ जूबी इस कनेक्शन में कि इनकी इनगी फीह भाउन्दिग या वो सभी चीजे इस वक्तल के दिल में, इनके मन में चल रही हैं लेकिन इन सभी चीजों को इस REE UNION को वापस से कैसे ये लेकर आए उने सभी चीजों के मामले में उतना ही ज़्यादा ये पसलद अपने आपको helps से फेल कर रहा है इन्हें क्योंकि इस connection में इस reunion की कोई उमीद नहीं दिखाई दे रही है इन्हें इस वक्त में definitely ये लग रहा है कि मैं प्यार के मामले में न सबसे ज़ादा अधूरा इंसान हूँ या अधूरी इंसान हूँ तो वो चीज़े इस परसन को इस वक्त में जैसे की खाए जा रही हूँ तो ये यहाँ पर मुझे बहुत जादा clearly दिख रहा है लीड को clarify कीजे बताईए इस मामले में current energies क्या है अभी इस वक्त में ये परसन क्या सोच रहे है लीड को clarify कीजे बताईए devil देखो क्या मज़े की बात है आपके बारे में सोच रहे है या अधुरेपन के बारे में सोच रहे है तो इन्हें lovers की याद आ रही है और जब ये जो authoritative person है जिसके ये हद से जादा control में है उसके बारे में जब ये सोच रहे है तो इन्हें devil की याद आ रही है यानि कि यहाँ पर definitely बहुत जादा possibility दिख रही है कि आपके person हद से जादा किसी के control में हैं, जिसे यह ना चाहकर follow कर रहे हैं, किसी की जंजीरों में यह बंदे हुए हैं, किसी के rules and regulations के अंदर यह person इस कदर बंदे हुए हैं कि यहाँ से चाहकर भी नहीं निकल पा रहे हैं, य एकदम disappointment होने लगते हैं, कि यहाँ से शायद नहीं निकल पाएंगे, ठीके, तो यहाँ पर बहुत जादा possibility है कि आपके person की life में कोई ऐसा person है, जो इस person को हद से जादा control करे बैठा है या बैठी है, इन्हें जैसे chain में बांध रखा हो, चाहिए फिर यह chain किसी के भी नाम की हो, emotionally fool नाम की हो, traditions की नाम की हो, rituals की नाम की हो, फिर यह किसी के भी नाम की हो, लेकिन यहाँ पर जंजीरे तो ultimately इस person के गले में बांध रखी हैं, तो वो चीजे इनके मन में हद से जादा सवक्त में चल रहे हैं, कि इस जंजीरों को तोड़ना मेरे लिए नमुम्किन है, बह इन्हें प्यार की याद आ रही है, उसके मामले में guilt feel हो रहा है, लेकिन इन्हें यह भी समझ में आ रहा है, कि भाई देखो, इस ते निकलना भी मेरे लिए तना आसान नहीं है, feeling alone को clarify कीजे, बताईए, इस मामले में current energies, 8 of cups, यहाँ पर नमबर 8 यानि कि अगस्त मत, definitely काफी जादा मुझे important दिख रहा है, इस वक्त में इस परसंद का दिल तो यही कर रहा है, कि इन सभी चीजों को छोड़ का move on कर जाए, यानि कि जिस control में इस वक्त में है, आप से तो already इन्होंने move on ही कर रहा है, जिसका यह बहुत जादा guilt भी feel कर रहा है, लेकिन जहाँ पर भी इ situation को बदलने के बारे में ये person इस वक्त में हट से जादा सोच रहा है, इन्हें ऐसा feel हो रहा है कि जैसे कि न, अब कुछ बदलने वाला नहीं है, चेंज नहीं होने वाला, मेरी किस्मत में कुछ बएतर नहीं होने वाला, मेरे हिस्से अकेला पनी हैं, चाहे मैं इस साइड जाओं या इससे दूर जाओं, दोलों ही तरह से मेरे हिस्से अब अकेला बन ही है, और मेरे लिए यह बेतर है कि यहां पर अकेले रहने से, अकेले ही अपनी लाइफ को जी आ जाए तो उस तरह की चीजे परसन के मन में हच्छ से जादा चल गए हैं, यह यह बात तो पूरी तरह से clear हो रही है कि पूरी तरह से निराश हो चुके हैं इन्हें यह लग रहा है कि मेरी जिन्दगी नब यही पर थम गई है अब इसमें किसी तरह का बदलाव आना ही नहीं है मेरी cycle यहीं तक थी मेरी किसमत यहां तक ही आकर थमनी थी तो ऐसी चीजी इस परसंने के मन में इस वक्त में हद से जादा चल रहे है ठीके टीज को clarify कि मईABी दके इस मामिले में current energies क्या है इस person कीлюka किहार आएकी बताइए 4 of pentacles इन्हों एस एनर्जी में हैं जिसमें हद से जादा में सिक्मरिटी फूर्ट कर रहे हैं अपनी खुश्यों को लेकर एजन की नहीं लग रहे हैं कि खुश्यां हैं नहीं मेरी लाइफ में चीके यहाँ पर यह भी पॉस्विलिटी दिख रही है कि यह पसन आपसे जुड़ी हुई कोई मैमूरी को बहुत जादा सीने से लगा कर बैठे हूं और बहुत डिस्टर्ब हो रहे हूं बहुत इस सोच के साथ कि तुमने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया और दूर रहकर भी तुमने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया तो उस तरह की चीजे इनए पसन के मनमें इस वक्त में हचसे जादा चल रही हैं एस न साथ रहकर तुमने मुझे खुश रहना सिखा दिया और दूर रहकर तुमने मुझे जिंदगी के हर एक इंसान की पहचान करनी सिखा दिया तो उस तरह की चीजे ना इस वत में इस परसन के मन में हद से ज़्यादा चल रहे हैं इस बीवस के परसन की क्या है आई दीको यहाँ पर यह चीज़ी तो बहुत जादा क्लियर हो रही है कि यह परसन इस वर्त में नो रही हूँ छोच रहे हैं और डिस्टर्ब हो रहे हैं फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं तो इने कोई अच्छा फ्यूचर नहीं देख रहा तो ये रो रहे हैं ओवराल इनकी लाइफ ऐसी हो गई है जैसे कि बस डिप्रेस्ट हिए हर एक चीज को लेकर जिस भी तरफ सोचते हैं जिस भी ना रही हो इस परसन को, डिस्टर्ब इतने जादा हैं, बैठे हैं और बस सोच में हैं, कहां आ गए, क्यों आ गए, ऐसी चीजें इस परसन के मन में इस वक्त में हद से जादा चल रही हैं, यानि कि इस परसन की जिंदगी में इस वक्त में जो भी अंधेरा पन है, जो भी चल रहा है ना, उन सभी चीजों को ये परसन एक anxiety के तौर पर ले रहा है, जिसके मामली में ये लग रहा है कि इसे ये solve कर नहीं पाएंगे, इन से ये कभी आजाद हो नहीं पाएंगे, और इन सभी चीजों का doubt इस person के मन में इस वक्त में जितना ज्यादा चल रहा है ये person उत नमबर नाइन आपके लिए इंपोर्टेंट दिख रहा है यानि कि आपका सेप्टेंबर मन्त दिखो यहां पर यही चीज़े काफी ज्यादा क्लियर ली है कि जितना ज्यादा यह परसन आपकी वैल्यू को लेकर गिल्टी फील कर रहे है न उतना ज्यादा यह परसन अपने आ पर यह चीज़े दिख रहे हैं कि जितना ज्यादा समझ में आ रहा है कि आप इनकी लाइफ में क्या थे इस चीज़े से जितना ज्यादा यह परसन दर्द फील कर रहे है गिल्टी फील कर रहे है उतनी ज्यादा हिम्मत आपकी तरफ बढ़ने की बजाए अपने आपको कर रहे हैं इसी रीजन की वचा की तो करेंड में एक ऐसी एनजी है जैसे की ये परसन ये सोच रहे हो कि भई प्यार तो मैंने अपनी लाइफ से कई न कई खो ही दिया है लेकिन अम मुझे यहां पर रहकर अपनी और बाटकी की जो बची कुछी जिन्दगी एना उसे नहीं ख श्रच से जाधा चल रहे हैं चले चहना क्या चाहरे हैं याप से पहले ये देखते हैं गाइट कीज वद 12 के परसन कहना क्या चाहरे हैं ah I want to meet you अपनी और चाहरे कि इन्हें अभी तक नहीं कर रहे हैं और तुम भी मुझसे गिब अप मत करना I have never forgotten you आपसे कहना चाहरे हैं कि नोने ना तो आपको तब बुलाया और ना ये नोने आपको अब बुलाया यानि कि नोने आपको ultimately कभी भी नहीं बुलाया अगर आपको ऐसा लगता है ये बूल गए हैं तो ये आपको कभी भी बुला नहीं पाहें You still take my breath away क्योंकि तुम तो हमेशा से मेरी सासों पर कबज़ा करे हुए हो मेरी सासे सिर्फ और सिर्फ तुमारे ही नाम से जैसे चल रही हो तुमारी यादों से चल रही हो तुमारी जो भी मेरे पास पोटो है उससे ही चल रही हूँ तो यापसे ये कहना चाह गए है दो कार्स एक साथ आ गए थे I am afraid of rejection बट अब मुझे डल लगता है कि कहीं तुम मुझे reject ना कर दो क्योंकि मैंने जितनी गलतिया करी हैं तुमारे साथ इस connection में वो सब मेरे को ये ही समझाती है कि तुम जैसे इंसान को ना प्यार मिलना नहीं चाहिए तो वो चीज़े आपसे कहना चाह रहे थे वाई कांट यू टेल how you feel because how you are acting is confusing me आपसे कहना चाह रहे हैं कि तुम ये क्यों नहीं बता रहे हो कि तुम कैसा महसूस कर रहे हो क्योंकि तुम मुझे कुछ बता नहीं रहे हो न तो वो मुझे confuse कर रहे हैं I will make things right between us one day but मैं ना तुम्हें एक दिन सब चीज़े सही करके दिखा भी दूँगा या दूँगी तो आपसे ये भी कहना चाह रहे हैं चीके चलिए आपके लिए देखते हैं क्या इस परसन की तरफ से कोई actions आने की possibility है या नहीं guide कीज़े बताइए viewers के person की तरफ से क्या कोई actions आने की possibilities है या नहीं guide कीज़े बताइए guide कीज़े बताइए guide कीज़े बताइए guide कीज़े बताइए कि अब्यूर्स के पसंद की तरफ से कोई एक्शन आने की पॉसिबिलिटी है या नहीं गाई की कि बताएए एंपरर पास्ट बन इस थ्री ओफ कप्स टैंपरेंस एंपरर एंपरर को ख्लारपाई की जबताएए युनिवर्स एंपरर को ख्लारपाई की एजिट रहें जिए वाव कुछ एंड ओवर अल एनरजी भी हाँ पर है एस ओफ दो जो कम्मुकेशन को डिनोट करता है देखो मुझे यहाँ पर यह चीजे दिख रही है कि पास्ट में डेफिनिटल आपके परसन इस थर्ड़ पार्टी की तरफ अट्रड हुए थी पास्ट में आपके परसन इस थर्ड़ पार्टी की तरफ जाकर उसके साथ जो खुशिया इन दिख रही थी ना उस चीज की तरफ यह हद से जादा ट्रैक्ट हुए थे करंट में अभी परसन उस स्टेज पे पहुँच चुके हैं जहां पर यह आपके साथ जुड़ना चाह रहे हैं फिर चाहिए भले आप दोनों के बीच में कितने भी डिफ्रेंस क्यों ना हो यानि कि इस कनेक्शन में यह परसन उ अभी यह परसन इस वक्त में है करंट में चीके एजन आप यह चीजे मुझे बहुत जादा क्लियर ली देख रही है कि आपके परसन डेफिनेटली ना अपनी पावर को समझेंगे अपनी पावर में आएंगे और उसी पावर में आने के चलते यह परसन आप से बात भी करें क्या चाहत है क्यों हुआ कैसे हुआ किस चीज के लिए गिल्टी है तो वो चीजे इस परसन की तरफ से आपकी तरफ बढ़ने की मुझे पॉसिबलिटी बहुत क्लियर ली हाँ पर दिख रही है ठीके और मतलब यह दिख रहा है जिते कि यह परसन खुद से चीजों को क्लियर करेंगे आपसे ठीके समय और देखते हैं गाइट की जो बताईए कब तक वीवर्स के परसन के एक्शन साने की इनकी तरफ से कॉल टेक्स्ट या मैसेज आने की पॉसिबलिटी इस दिख रही है गाइट की जो बताईए यूनिवर्स ग देखें मुझे आपर इस परसन के आपके तरफ कॉल टेक्स्ट या मैसेज आने की पॉसिबलिटी दिख रही है बहुत क्लियरली और वो भी थ्री वीक्स तीन हफ्तों के अंदर अंदर इस परसन की तरफ से आपके पास क्लियारिटी आ सकती है इनकी तरफ से मैसेज आ सकता ह आपके पास उसकी possibilities आपर बहुत clearly दिख रही है कि आपका इंतिजार कर रहे हैं यह आपको clarity देना चाह रहे हैं इस connection में आपका साथ चाह रहे हैं तो उस तरह की सभी claritys इस person की तरफ से आने की possibilities तीन हफतों के अंदर अंदर जब भी आपके सामने यह reading आती है उसके 3 weeks के अंदर अंदर आने की हस से ज़ादा possibilities मुझे काफी clearly दिखी है चीके तो यह थी मेरी reading के अभी इस वक्ट में यह person किस energy में है क्या इस person की तरफ से आपके पास कोई actions आने की possibilities है या नहीं है तो कब तक तो यह सभी doubts मैंने clear करे I hope आपको reading के मात्यम से clarity मिली हो आप connect कर पाए हो अपने आपको इस reading से अगर आपको clarity मिलती है connect कर पाते हैं तो बताइएगा जरूर चैनल को like, share and subscribe जरूर से कीजेगा ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से नई-नई readings नई-नई topics लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ हम लोगों का प्यार यूही बना रहे आज के लिए बस इतना ही ओके बाबाई